नमस्कार, देश की जनता को, कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करताओं को, इंडिया गटवंदन के सब नेताओं को मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ मुझे किसी ने पूछा मेरे लिए एलोपी का क्या मतलब है एलोपी आपकी आवाज है, आपका उजार है जो भी आपके दिल में भावना है, आपके समस्याए हैं, एलोपी के माधियम से मैं लोगसभा में आपके लिए उठाओं हिंदुस्तान के गरीब लोग, दलित, आदिवासी, पिछडे, अल्पस्यंख्यक, किसान, मजदूर, मैं आपका हूँ सम्विधान से आपकी रक्षा होती है, जहां भी सरकार ने कॉंस्टिटूशन पर आकरमन किया, कॉंस्टिटूशन को सप्रेस करने की कोशिश की, वहां पूरे दम से सम्विधान की हम पूरी तरीके से रक्षा करें मैं आपका हूँ, आपकी आवाज मैं संसद में उठाऊँ, नमस्कार, नमस्कार, देश की जनता को, कॉंग्रेस पार्टी के कारे करताओं को, इंडिया गटवंदन के सब नेताओं को, मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ, मुझे किसी ने पूछा, मेरे लिए L.O.P. का क्या मत मैं आपका हूँ, संविधान से आपकी रक्षा होती है, जहां भी सरकार ने Constitution पर आखरमन किया, Constitution को सप्रेस करने की कोशिश की, वहां पूरे दम से संविधान की हम पूरी तरीके से रक्षा करें, मैं आपका हूँ, आपकी आवाज मैं संसद में उठाऊँ, नमस्कार, नमस जो भी आपके दिल में भावना हैं, आपके समस्याएं हैं, एलोपी के माधियम से मैं लोकसभा में आपके लिए उठाऊँ, हिंदुस्तान के गरीब लोग, दलित, आदिवासी, पिछडे, अल्पस्यंख्यक, किसान, मजदूर, मैं आपका हूँ, संविधान से आपकी रक् आपके दिल में भावना हैं, आपके समस्याएं हैं, एलोपी के माधियम से मैं लोकसभा में आपके लिए उठाऊँ, हिंदुस्तान के गरीब लोग, दलित, आदिवासी, पिछडे, अल्पस्यंख्यक, किसान, मजदूर, मैं आपका हूँ, संविधान से आपकी रक्षा होत जहां भी सरकार ने कॉंस्टिट्यूशन पर आकरमन किया, कॉंस्टिट्यूशन को सप्रेस करने की कोशिश की, वहां पूरे दम से संविधान की हम पूरी तरीके से रक्षा करें, मैं आपका हूँ, आपकी आवाज मैं संसद में उठाँ करता, नमस्कार, देश की जनता को, कॉंग्रेस पार्टी के कारे करताओं को, इंडिया गटवंदन के सब नेताओं को, मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ, मुझे किसी ने पूछा, मेरे लिए एलोपी का क्या मतलब है, एलोपी आपकी आवाज है, आपका ओजार है, जो भी आपके दिल में भावना है, आपके समस्याएं हैं, एलोपी के माधियम से मैं लोग सभा में आपके लिए उठाओंगा, हिंदुस्तान के गरीब लोग, दलित, आदिवासी, पिछडे, अल्प स्यंक्यक, किसान, मजदूर, मैं आपका हूँ, सम्विधान से आपकी रक्षा होती है, जहां भी सरकार ने को सप्रेस करने की कोशिश की, वहां पूरे दम से सम्विधान की हम पूरी तरीके से रक्षा करें, मैं आपका हूँ, आपकी आवाज मैं संसद में उठाओंगा, नमस्कार